श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आशा है कि आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आप लोगों के मन में भी कभी न कभी यह सवाल जरूर उठता होगा कि इतने सारे जो अंतर्राष्ट्रीय कथावाचक हैं, जैसा कि जयाकिशोरी हो गया, देवकीनंदन जी है, धीरेंद्र कृष्ण जी है, जिसे कि bageshwar धाम सरकार के नाम से भी जानते हैं, पंडित प्रदीप जी मिश्रा है, ये सारे कथावाचक की कमाई कितनी होती है। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को इनके YouTube के माध्यम से होने वाले कमाई के बारे में बताने वाले और आप लोगों को यह चीज़ की हम जानकारी दे दें कि हमारी इस वीडियो का उद्देश्य किसी भी कथावाचक को कमाई के आधार पर छोटा या बड़ा बताना नहीं है। यह वीडियो सिर्फ इनके YouTube channel से होने वाले कमाई के आधार पर बनाई गई है। हम सभी कथावाचक का आदर व सम्मान करते हैं। तो आज हमारे इस वीडियो के साथ जो पाँचवें नंबर पे हैं वो हैं जयाकिशोरी जी। आपको बता दें कि जयाकिशोरी जी 9 साल की उम्र से ही आध्यात्मिक से जुड़ी होने के कारण जयाकिशोरी जी के पास बहुत सारा ज्ञान का सागर है। जयाकिशोरी जी लाइफ में, मैनेजमेंट टिप्स और मोटिवेशन स्पीच के लिए चर्चित रहती हैं और इनका जन्म 1995 यानी कि 1995 में कोलकाता में हुआ था और इनकी उम्र लगभग 27 साल है और इनका बचपन का नाम जो है जया शर्मा था। तो जैसा कि मैं अभी आपको लेके चलता हूँ इनके YouTube चैनल्स के, देखिए जयाकिशोरी जी जो मेरे स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, इनका दो YouTube चैनल है। एक है जयाकिशोरी मोटिवेशन और दूसरा है जयाकिशोरी यानी कि I am जया किशोरी के नाम से इनका एक और चैनल है, ठीक है। तो इन चैनल की जो मंथली इनकम होती है यहाँ पे देख सकते हैं आपकी 1.5 डॉलर यानी डेढ़ हज़ार डॉलर से लेके तेईस हज़ार डॉलर तक। और दूसरी जो वेबसाइट है, मतलब दूसरा जो चैनल है वहाँ पे चार सौ चौरासी डॉलर से लेके सात हज़ार डॉलर तक का कमाई होता है। अगर आपको मैं कैलकुलेटर पे लेके चलता हूँ तो यहाँ पे देखिए एक डॉलर की अगर मैं कमाई की यहाँ बात करता हूँ तो एक डॉलर लगभग में बेरासी रुपये यानी 82 के अप्रॉक्स होता है। अगर मैं इसकी लमसम कैलकुलेशन करता हूँ, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं डेढ़ हज़ार डॉलर यहाँ पे एक चैनल से है और दूसरा चैनल इनका 484 है। तो यानी लगभग में अगर देखा जाए तो दो हज़ार डॉलर से लेके और इनकी कमाई लगभग में तीस हज़ार डॉलर तक है, ठीक है। अगर दोनों को हम लोग दो हज़ार डॉलर को अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं लगभग में डेढ़ लाख रुपए, ठीक है। डेढ़ लाख रुपए से लेके तीस हज़ार डॉलर की अगर हम बात करते हैं तो लगभग में चौबीस लाख रुपए। तो आपको बता दूं कि लगभग में ढाई लाख रुपए से लेके चौबीस से पच्चीस लाख रुपए तक इनकी मंथली इनकम सिर्फ यूट्यूब से होती है। ये अनुमान लगाया जा रहा है, ठीक है ना, ऊपर भी हो सकता है या कम भी हो सकता है। उसके बाद जो हमारे पास चौथे नंबर पे हैं वो है देवकीनंदन ठाकुर जी महाराज। यह भी एक हिंदू पुराण कथावाचक हैं, गायक और गुरु हैं। वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में गुरुजी यानी कि श्री भगवत कथा, श्री राम कथा, देवी भागवत, शिव पुराण कथा, भगवत इत्यादि पर प्रवचन देते आ रहे हैं। इन्हें 2015 में यूपी रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। देवकीनंदन ठाकुर जी का जन्म उत्तर प्रदेश के मथुरा गांव में हुआ है। इनका जन्म 1978 को हुआ था और ये मात्र 6 साल की उम्र में ही घर छोड़कर वृंदावन पहुंच गए थे।
अगर इनके Youtube की हम कमाई की बात करते हैं तो इनका जो मंथली इनकम है Youtube से वो है 1.8 लाख, यानी लगभग में 2 लाख रुपए से लेके 44 लाख रुपए तक। उसके बाद तीसरे नंबर पे आते हैं bageshwar धाम सरकार धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री जी। तो इनकी जो अगर हम बात करते हैं, इनका अभी उम्र 26 साल का है और यह विदेश तक में अपना नाम कमा चुके हैं। धीरेन्द्र से ज़्यादा उनकी पहचान बागेश्वर धाम के रूप में किया जाता है। छतरपुर जिले के गढ़ा निवासी धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री कभी गांव में भगवान सत्यनारायण की कथा सुनाते थे और आज धीरेन्द्र शास्त्री को कौन नहीं पहचानता है। अगर इनकी हम बात करते हैं तो इनकी कमाई, मंथली कमाई 9 लाख रुपए से लेके 1.5 करोड़ तक है। और आपको यह भी हम बता दें कि 14 जून 2022 में इनको लंद-, लंदन की संसद में भी सम्मानित किया गया था। उसके बाद दूसरे नंबर पे आते हैं श्री पंडित प्रदीप जी मिश्रा। ये भी अंतर्राष्ट्रीय कथावाचक हैं जो कि, अ, कोरोना काल से ही जब लॉकडाउन शुरू हुआ था उसी समय से शिव महापुराण की कथा बाज रहे हैं और इनकी उम्र 42 साल बताई जाती है और इनका उपनाम यानी घरेलू जो नाम है वो रघुराम है। और इनकी हम मंथली कमाई की अगर बात करते हैं वो है 10 लाख रुपए से लेके 1.5 करोड़ तक, यानी 1.6 करोड़ तक इनकी मंथली कमाई है। उसके बाद आते हैं महाराज अनिरुद्घाचार्य जी। इनका जो अगर हम बात करते हैं तो इनकी सबसे नंबर 1 पे आते हैं और इनका कमाई अभी भी आपको हम बताने वाले हैं। उससे पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। देखिए, इनका जन्म 27 दिसंबर 1989 में मध्य प्रदेश में हुआ था और ये भगवत गीता, रामायण, महाभारत जैसे ग्रंथों का अध्ययन इनके पास है। सबसे बड़ी बात यह है कि हनुमान चालीसा इन्हें बचपन में ही कंठस्थ हो गया था। और आप लोगों को बता दें कि इनकी जो मंथली इनकम है, सबसे पहले मैं आपको इनका जो है Youtube का जो चैनल है उनके बारे में बताता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 9.91 मिलियन सब्सक्राइबर इनके पास है और इनकी मंथली इनकम होती है छब्बीस हज़ार डॉलर से लेके चार सौ उनतीस हज़ार यानी चार लाख उनतीस हज़ार डॉलर तक। अगर इसे हम कैलकुलेट करते हैं तो ये होता है लगभग में 21 लाख यानी 21 लाख रुपीज़ से लेके 3.38 करोड़ तक। तो लगभग में इतना इनका इनकम Youtube से हो जाता है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमारा कोई भी ऐसा उद्देश्य नहीं है इस वीडियो के माध्यम से कि किसी भी कथावाचक की कमाई के आधार पे हम बड़ा या छोटा बताना, ठीक है। बस ये छोटी सी जानकारी हम आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। हम सभी कथावाचक का आदर व सम्मान करते हैं। मिलते हैं और भी इस तरह की जानकारी के साथ, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।